हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class eighth की आपकी english की worksheet नंबर 31। डेट है आपकी twenty seventh जनवरी 2021। आज की worksheet का चैप्टर है आपका this is Jodie's fawn. इसे हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। फर्स्ट आपका टास्क दिया गया है इसमें, in your opinion which word in the list below describe Jody, look up the dictionary of words you are not sure of, use word from the list to complete the sentences below. तो यहाँ पर आपका जो एक सेंटेंस दिया गया है आपको इससे फिल करना है कि जॉडी जो था वो उसको आपको डिस्क्राइब करना है कि कौन से वर्ड से आप उसको डिस्क्राइब करना चाहेंगे। तो I think that Jody was kind hearted, कि वो बहुत ज़्यादा काइंड हार्टेड था, बहुत ही सेंसिटिव था और बहुत ही रिस्पॉन्सिबल था। ठीक है, तो हम ये दो वर्ड जॉडी के लिए लिख सकते हैं, रिस्पॉन्सिबल और सेंसिटिव। ठीक है, सेकेंड टास्क है आपका, who said the following line in, uh, in the less, in the lesson this is Jody's fawn, write your answer in the blanks below. तो आपको ये बताना है कि ये जो लाइंस है ये चैप्टर में आपके किसने बोली थी। जैसे फर्स्ट है आपका you are smarter than boy of your age, तो ये पैनी ने बोला था कि तुम बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो अपनी एज के बच्चों से। सेकंड है nothing is, uh, nothing is the world come quite free, तो इसमें आ जाएगा आपका डॉग विल्सन ने ये चीज़ बोली थी कि कोई भी चीज़ फ्री में नहीं होती इस वर्ल्ड में। और लास्ट है आपका but I am afraid to leave you boy, तो ये मिलविल बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट टास्क है आपका सी कि let us recap the lesson by filling in the blanks using the hint in the bracket. तो आपको सारे fill in the blanks fill करने हैं, यहाँ पर जो आपको थोड़े बहुत, सॉरी थोड़े हिंट्स दिए गए हैं उसे देख के। ठीक है, जैसे फर्स्ट है आपका Jody's father was bitten by a rattle snake, तो आप इसमें स्नैक भरेंगे। यहाँ पर है आपका snake, so he killed a dog, तो वो किसको किल करते हैं, एक डॉग को किल करते हैं to save himself from the poison, poison से खुद को बचाने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है आपका second, Penny could not say no, यहाँ पे आएगा आपका नो। ठीक है, no to Jody's idea of bringing the fawn home, home as it would be ungrateful. ठीक है, इसमें आ जाएगा अनग्रेटफुल कि जो पैनी है वो जॉडी के आइडिया को, नो नहीं कह सकते थे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अनग्रेटफुल हो जाएगा इस वजह से। उसके बाद थर्ड है आपका Jody's mother gasped with surprise because she was worried, she was worried about the expenses to take care of the fawn. तो जो जॉडी की मदर थी वो बहुत ज़्यादा डरी हुई थी टेक केयर के लिए कि फ़ॉन की मतलब टेक केयर कैसे होगी, उसको कैसे रखा जाएगा, उसके एक्सपेंसेस वगैरह के लिए। उसके बाद फोर्थ है आपका जॉडी वेंट विद, इसमें आएगा आपका मिलविल, कि जो जॉडी होता है वो किसके साथ जाता है, मिलविल के साथ जाता है to bring the fawn home.
जो फ़ॉन है उसको घर लाने के लिए किसके साथ जाता है, वो मिलविल के साथ जाता है, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ है आपका, इसमें दो इसमें दो फिल इन द ब्लैंक्स है आपके कि Jody did not want Millville to come with him because of two reasons. इसके दो रीज़न होते हैं कि जो जॉडी है वो मिलविल को अपने साथ आगे नहीं ले जाना चाहता था। पहला तो ये था कि इफ़ द फॉन वॉज, तो इसमें आपका आंसर होगा डेड, कि अगर जो फॉन है वो मरा हुआ हो और could not be found, he could not have his disappointment, वो नहीं चाहता था कि जो मिलविल है वो उसकी डिसअपॉइंटमेंट को देखें, ठीक है। सेकंड है if the if the dash, तो इसमें आएगा आपका लवली, ठीक है। If the if the fawn, पहले में आएगा आपका फॉन, उसके बाद वॉज द वॉज देयर, कि if the fawn was there the meeting would be so lovely, ठीक है, so lovely and and so secret. वो बहुत ज़्यादा इस मीटिंग को उसको लगता है कि अगर जो फ़ॉन है वो मिल जाएगा तो वो इस मीटिंग को बहुत ज़्यादा सीक्रेट रखना चाहता था क्योंकि ये बहुत ही अच्छी मीटिंग होगी, इस वजह से he could not share it, वो इस मीटिंग को शेयर नहीं करना चाहता था, ठीक है। तो इसमें सबसे फर्स्ट में आ जाएगा आपका फ़ॉन, ठीक है, उसके बाद आप लिख देंगे लवली सेकंड वाले में और सीक्रेट लास्ट, ठीक है। उसके बाद सिक्स फिल इन द ब्लैंक्स है हमारा। सिक्स में है Millville was afraid to leave Jody alone because he was scared it Jody got lost, ठीक है। वो डर रहे थे उसको छोड़ने के लिए, जो फॉरेस्ट था वहाँ पे छोड़ने के लिए, क्योंकि उनको लग रहा था कि वो लॉस्ट हो जाएगा यानी खो जाएगा। और गॉट, ठीक है, और गॉट बिटन, उनको लग रहा था कि उसको कोई स्नैक भी काट सकता है, got bitten by a snake, उनको लग रहा था कि ये खो सकता है या फिर कोई सांप इसे काट सकता है, ठीक है। सेवेंथ है आपका Jody had come to the place, Jody had come to the place where he had where he had seen the fawn, ठीक है। तो उसमें हम लिखेंगे where he had seen the fawn, तो वो उस प्लेस पे आता है जहाँ पर उसने पहली बार फॉन को देखा था, ठीक है। फिर एट्थ है आपका Jody was filled with emotion after he found the fawn, तो जॉडी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है जब वो उस फॉन को देखता है। When he stroked it neck the touch made him delirious, ठीक है, डिलीरियस आएगा इसमें। When he realise that it was his fawn now, वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है जब उसको ये पता चलता है कि ये वही फॉन है, उसी का फॉन है। He was light headed with his with his joy, ठीक है। नेक्स्ट वाले में हम लिखेंगे जॉय। फिर नाइन्थ है आपका finally he brought the dash fawn, तो इसमें आएगा आपका फॉन इन टू द हाउस. फिर फाइनली वो फॉन को लेके घर आता है। टेंथ है आपका he took it he took it to the To to the bedroom, ठीक है, इसमें आएगा आपका bedroom and fed it with milk by dash, by dash इसमें आएगा आपका डिपिंग, ठीक है, कि फिर वो डिप करके फिंगर से दूध देता है उसको in the milk and thrusting them into the fawn mouth, he looked after it like a mother, ठीक है, इसमें आएगा आपका मदर, लाइक अ मदर, वो बिल्कुल उसकी मदर की तरह लग रहा था, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी छोटी सी worksheet, आई होप आपको अच्छी लगी हो।